हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल करन्ट गवर्मेंट जोब पर जहां मिलते हैं आपको गवर्मेंट जोब से संबंद सारे लेटेस्ट अपटीट दोस्तों उत्तरप्रदेश में यूपिप पुलिस की पतास्यर भरतियों के बाद एक औ आज डेट 28 दिसंबर है और अजि मेठ और समें मेल और फिमेठ कर सकते हैं यहां आपने पुलिस का फ़लाय या नहीह आप आप इस फॉर्म को भी बढ़ सकता हैं और दोस्तों अगर आप चैनल पर नहे हो यावी तक आपने इस चैनल को सک्क्राइब नहीकिया तो इस चैनल को सब्सक्राइब जीरू करें जिससे कि आगे भी आपको लेटेस्ट अब्डेट मिलते यह बर्ती यूपी पी आर पीवी मतलब उत्तर प्रदेश प्लिस रेक्रूट्मेंट एंड प्रमोशन बूर्ड ने निकाली है जो कि फायर में जेल वार्डन और होर्साइडर की बर्ती है बर्ती का एड़्वाटाइजम नम्मर है पी आर पीवी अब बात करते हैं इस बर्ती संबंदित मैत पूर्ण तिति होगी दोस्तों इन नोटिफिकेशन आया था अपका तीश नो और इसकी जो स्टाइडिंग होगी डेट की फॉर्म बनने की वह होगी आर दिसंबर से और जो लास्ट डेट है वो है 28 दिसंबर 2018 और जो फीस पेकनने की अंतिमति थी है 31 दिसंबर 2018 दोस्तों आपकी जो परिक्षय होगी वह संभावित है जनवरी 2019 में होगी और जिसका एडमिट कार्ड भी आपको जनवरी 2019 में ही अप्लब हो जाएगा और अब बात करते हैं इस अप्लिकेशन संबंदित फीस की कि किसनी फीस लगेगी दोस् तो यहां पर 400 रुपे फीस है जो कि सवी कैंडिडेट्स के लिए बरावा है इसका पेमेंट आप डेविट कार्ड क्राइट कार्ड नेट वैंकिंग के थ्रू कर सकते हो अगर आप इसका पेमेंट ऑफलाइन कर रहे हो तो उसका पेमेंट आप इचालन के माध्यम से कर सकते करते हैं इस बेकंशी संबंदित अधर इंपोर्टेंस फैक्ट पर तो दोस्तों बेकंशी टोटल डेटेल है चावण सो उननीस है और इसके लिए जो एज लिमिट की गरना होगी वह होगी एक साथ तोएरा अठारे के इसाफ से इसके लिए जो एज लिमिट है वह है अठार अब बात करते हैं की डेटेगरी वाइस बेकंशी टीटेल की कि किस के डिगरी के लिए किदनी वेकंशी अपलब्ध हैं पहले बात करते हैं कॉंस्टेबल होर्ज राइडर की जो गुर्षावार होते हैं उनकी तो उनके लिए जनरल में 51 हैं है सी में 21, हैस्टी में 2 और OBC अधरवकवर्ड कास्ट अने पिक्सावर्ग में 28 से इस तरह से कॉंस्टेवल गुडशावार की जो कुल जगए वो है 102 उसके बाद बात करते हैं फायर्मेन की फायर्मेन के लिए जनरल में 841 है से में 352, से में 33, ओबीजी में 453 इस तरह से उनका टूटल होता है 1679 बात करते हैं जेल वार्डन की फुरुस और महिलाया दोनों एपलाई कर सकते हैं जिसमें पुरुसों के लिए जनरल में 1507, से के लिए 632, से के लिए 60, ओबीजी के लिए 813 जगए है इस तरह से जेल वार में पुरुसों के लिए 312 जगए हैं वहीं अगर महिलाओं की बात करें तो जनरल में 314, से में 31, से में 12, और ओबीजी में 169 इस तरह से उनका टूटल होता है 626 करते हैं सेक्षी के योगता और सारी दिखसिता की तो दोस्तों इस बढ़ती के लिए आपने कम से कम वार्व करते हैं सारी ने योगता की तो दोस्तो मेल जो हाइट जनर्नल चेस्ट की बात करें तो 79-84 सेंटिमेटर 77-82 सेंटिमेटर होने चाहिए ऐस्टी मेल के लिए आयो की गण्ड़ना कि अगर बात करें तो उसकी गणौना होगी पृष्षभ भियारती ने दिनांग 172 18 को 18 वर्ष की आयू प्राप्त करें और 22 वर्ष की आयू प्राप्त ना हो अर्थार्थ अभ्यारति का जनम 2 जुलाई 1996 से पूर्फ तथा 1 जुलाई 2000 के बात का नहीं होना चाहिए प्राप्त करें और 25 वर्ष की आयू प्राप्त करें और 25 वर्ष की आयू प्राप्त नो अर्थार्थ अभ्यारति का जनम 2 जुलाई 1993 से पूर्फ तथा 1 जुलाई 2000 के बात का नहीं होना चाहिए आप इस भरती की नियावली बोड की एपसाइट यूपी पीवी पीवी डॉट गॉर्मेंट डॉट इन पर जाकर पढ़ सकते हैं तो दोस्तों लेखित परिक्षा के लिए इसमें दिया जाए कि ऐसे ब्यारति जिनके आविदन पत्र पूर्ण एवं सही पाये जाएंगे उ अब ब्यारतियों को लेखित परिक्षा में गलत उतर देने पर नेगेटिव मार्किंग होगी मतला अगर आप गलत जवाब देते हों तो आपके नंबर काट लिए जाएंगे आप लेकित परिक्षा पास कर लेते हूं तो आपको डॉकुमेंट वेरिफिकेशन और सारे मानि प्रिश्ट के लिए बला जाएगा दोस्तों में फीजिकल में जो हाइट है वह सामान ने प्षडवर्ग और अनुश्य जातिके ब्यारतियों के लिए नितम एक सब्सक्राइब होने चाहिए वही सट के लिए सीना की बात करें तो जर्नल ओबीसी और सी के लिए जो सीना हो सेवंन्तिंग रिया फ्लाएघ एटीफूर 안ईवर्ग दिनजाती टीके ब्यारतियों मतलब एक स्टे के you सब्सक्राइब करें तो उनके लिए सब्सक्राइब करें तो नियुक्त किलोग्राम होना चाहिए बात करते हैं जैसे ही आपका फीजिकल हो जाता है और आपको डॉकुमेंट के लिए बुलाए जाएगा इसमें प्रोसब ब्यारतियों को और ताली सब मील्टर मतलब 4.8 किलोमेटर के डॉल 25 मिंट में अधिकत्रम 25 मिंट में वहीं महिला ब्यारतियों के लिए यह बरति के पात्र नहीं माना जाएगा अनुसु चिछाती के लिए वह 5 वर्स की अनुसु जाती के लिए पांस वर्स की और जो एक कीस है और अनुसु चाहती के लिए सब्सक्राइब देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद